नमस्कार, Lalitas Kitchen में आज हम बनाने जा रहे हैं पनीर। घर पर दूध से पनीर कैसे निकालें? एकदम बिल्कुल नरम पनीर, बिल्कुल बाज़ार जैसा पनीर घर पर कैसे बनाएँ? पनीर बनाने के लिए मैंने एक पैन लिया है। पैन को हाई फ्लेम पे चढ़ाना है और उसमें एक लीटर दूध डालना है। आप दूध कोई भी यूज़ कर सकते हो, मैंने उबला हुआ दूध यूज़ किया है। दूध को हम गर्म होने देंगे। इसे हम इतना गर्म करेंगे कि ये ऑलमोस्ट बॉयल होने तक आ जाए। आप देख रहे हैं बॉयल होने से पहले दूध के ऊपर एक बार मलाई सी आने लग जाती है। बस हमें यहाँ तक कि इसे बॉयल करना है और इसमें ढाई चम्मच Vinegar के डालने हैं। आप इसमें ढाई चम्मच नींबू रस भी डाल सकते हो। मैंने ढाई चम्मच Vinegar से बनाया है। आप Vinegar कोई भी यूज़ कर सकते हो, जो भी बोतल में आता है। कुकिंग वाला Vinegar यूज़ करना है। अब हम इसे हाई फ्लेम पे ही एक उबाल आने देंगे। आप देख रहे हैं हाई फ्लेम पे एक उबाल आ गया है। अब हम आंच को माध्यम कर देंगे और इसे थोड़ा पकाएंगे ताकि हमारा पनीर और पानी अलग हो जाए। इसे एक से दो मिनट हम इसे पकाते रहेंगे। आप इस रेसिपी को ट्राई करें, आपका पनीर बहुत ही नरम बनेगा, बहुत ही अच्छा बनेगा, एकदम बाज़ार जैसा पनीर बनेगा। एक से दो मिनट पका रहे हैं, आप देख रहे हैं कि पानी और पनीर अलग होने लग गए हैं। आपको इसमें Vinegar या Lemon Juice ज़्यादा नहीं डालना, ज़्यादा डालने से भी पनीर हमारा अच्छा नहीं बनता और पनीर हमारा टूटने लग जाता है। आपको एक लीटर में ढाई चम्मच के हिसाब से डालना है। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप बिल्कुल हल्का सा आधा चम्मच और डाल सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसे इसी तरीके से बनाने की कोशिश करें। आप देख रहे हैं एक से दो मिनट पकाने के बाद पानी अलग हो गया है और पनीर हमारा ऊपर आ गया है। आंच को बंद कर देना है। आंच को बंद करने के बाद हम एक स्ट्रेनर में, छलनी में पनीर और पानी को छान लेंगे। पानी को आप किसी बर्तन में छान सकते हैं। आप देख रहे हैं छलनी के ऊपर पनीर आ गया है और पानी हमारा एक अलग बर्तन में रह गया है।
हम छलनी को किसी दूसरे बर्तन के ऊपर रख लेंगे। ये जो पनीर का पानी है, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसे ठंडा होने के बाद पौधों में भी डाल सकते हैं, इससे आटा गूंद सकते हैं या इससे कोई भी सब्ज़ी बना सकते हैं। हम पनीर के ऊपर से दो ग्लास आम पानी, नॉर्मल पानी जो होता है उसके डाल देंगे, ताकि इसमें से Vinegar या Lemon Juice का स्मेल निकल जाए। आप देख रहे हैं मैंने इसके ऊपर से दो ग्लास पानी डाल दिए हैं और इसे स्ट्रेनर में ही छान लिया है। अब हम एक प्लेट लेंगे, उसके ऊपर एक कॉटन का मलमल का कपड़ा बिछाएँगे और पनीर को कपड़े के ऊपर रख देंगे और पनीर को कपड़े से इस तरीके से ढक देंगे। आपको गांठ नहीं लगाना है, नहीं तो हम आपका पनीर अच्छा नहीं बनेगा। बस आपको इसे कवर ही करना है और इसके ऊपर कुछ वेट रख के इसे आधे घंटे से एक घंटे के लिए पड़े रहने देना है। एक घंटे बाद हमने वेट को उठा लिया और देखा कि एकदम पनीर, साबुत पनीर बनके तैयार है, बाज़ार जैसा पनीर बनके तैयार है। आप इसे कोई भी शेप दे सकते हैं। वेट के लिए आप चकला बेलन का भी यूज़ कर सकते हैं या इसके ऊपर कोई भी हैवी चीज़ रख सकते हैं। ज़्यादा हैवी चीज़ नहीं रखनी है आपको। आप पनीर को काट कर देख सकते हैं, आपका पनीर बिल्कुल बिखरा हुआ नहीं बनेगा। आप देख रहे हैं मैंने पनीर को काट लिया है पीसेस में। हमारा पनीर एकदम जूड़ा जूड़ा बना है। आप पनीर की सब्ज़ी भी बना सकते हैं और आप जिस तरीके से भी खाने में भी इसको उपयोग कर सकते हैं। आप पनीर के पीसेस को बाउल में डालकर और उसमें थोड़ा पानी डालकर इसे फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं। ये पनीर हमारा इस तरीके से स्टोर करने से ख़राब नहीं होगा। आप देख रहे हैं कि पनीर हमारा कितना ही सॉफ्ट बना है। आप इसे तोड़कर भी देख सकते हैं। हमारा पनीर बिल्कुल नरम है, बिल्कुल अच्छा अच्छा पनीर बना है। आप भी अपने घर में पनीर की रेसिपी को ट्राई करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपकी स्क्रीन पर आती रहें। Thanks for watching the video.